क्या इस देश में कभी कोई आंगनवाड़ी जो महिलाएँ हैं, आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री हैं, सहायिकाएँ हैं, आशा बहुएँ हैं, क्या उनका कोई दर्द समझ पाएगी कोई सरकार, कोई राज्य सरकार या केंद्र सरकार उनका दर्द समझ पाएगी? कितना महत्वपूर्ण उनका काम है कि बच्चे के जब गर्भ में, मां के गर्भ में बच्चा होता है तब से लेके मां की और बच्चे की जब बच्चा छह वर्ष तक का होता है तब तक सारी देखभाल लगभग मां की तरह ही ये आंगनवाड़ी बहनें उसकी करती हैं। और इसके साथ साथ उसका टीकाकरण मां का भी, बच्चे का भी, सारे उसकी वजन की देखभाल, उसके पोषण की देखभाल, उसको सही पोषण मिल रहा है नहीं मिल रहा है, कहीं कुपोषित तो नहीं बच्चा, उसका कुपोषण है तो उसकी सारी जानकारी रखना, देना, कुपोषण खत्म करने के लिए जो भी सरकार से व्यवस्था है उसको उसे देना। इसके साथ साथ तीन वर्ष से लेके पांच वर्ष तक की उम्र के जो बच्चे हैं उनकी प्री स्कूल एजुकेशन यानी स्कूल जाने से पहले की जो उनकी एजुकेशन है उसका ध्यान रखना। इसके साथ साथ जो एक हजार की आबादी पर एक आंगनवाड़ी बहन और उसके साथ में उसकी सहायिका होती हैं, वहां घर घर जाकर जो महिलाएं हैं, जो किशोरी बच्चियां हैं, टीनेजर बच्चियां हैं, उनको जीवन के बढ़ते हुए उम्र में क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, कैसे रखनी चाहिए, वो सारी जानकारी देना। और इस सब काम के लिए 21-21 रजिस्टर्ड, 21-21 रजिस्टर उनको हर दिन मेंटेन करने पड़ते हैं, लगातार उनको भर के रखना पड़ता है, सारी जानकारी उसमें चढ़ानी पड़ती है। और अब इसके साथ साथ जो चुनाव आयोग का काम है उनको बीएलओ का काम भी दिया जा रहा है, पोलियो का काम भी दिया जा रहा है, जनगणना का भी काम दिया जा रहा है। बाकी जितने भी काम हैं वो भी अब उनके माथे मढ़े जा रहे हैं, उनसे कराए जा रहे हैं। और उस सब के बावजूद हैं, जबकि ऑनरेबल केरल हाई कोर्ट का एक डिसीजन है, एक जजमेंट है, जिसमें कहा गया है कि उनसे उनके काम के अलावा कोई दूसरा काम नहीं लिया जाएगा। फिर भी उनसे लगातार काम किए जा रहे हैं और उसके बदले में उन्हें मिल क्या रहा है? कोई उनके दर्द को जानने वाला, उनकी पीड़ा को सुनने वाला, समझने वाला और उसे दूर करने वाला कोई नहीं है, कोई सरकार नहीं है, चाहे राज्य की हो चाहे केंद्र की, कोई भी सरकार नहीं है। मात्र उन्हें मिलते हैं, कहीं चार हजार रुपए मिल रहे हैं, कहीं पांच हजार रुपए मिल रहे हैं, कहीं सहायिका को ढाई हजार हैं, कहीं तीन हजार हैं, सिर्फ इसी तरह से उन्हें मिल रहा है। और इस देश में लगभग 28 लाख की आबादी जो हमारी संख्या है इसकी आंगनवाड़ी और सहायिकाओं की, 28 लाख इनकी संख्या है। और इतना बड़ा एस्टेब्लिशमेंट होते हुए उनकी तरफ किसी का ध्यान नहीं है। क्या होता है, कभी आपने सोचा है इन चार हजार रुपए में क्या होता है, ढाई हजार रुपए में क्या होता है, तीन हजार रुपए में क्या होता है? आज की तारीख में जहां प्याज पचास रुपए किलो बिक रहा हो, जहां आलू भी इतना महंगा बिक रहा हो, जहां सब्जियां, फलों की तो बात ही छोड़ दीजिए आप, वो सब्जियां रोजमर्रा की जो हैं वो इतनी महंगी बिक रही हों, जहां दालें सौ रुपए से ज्यादा किलो के हिसाब से महंगी बिक रही हों, जहां पे रोजगार नहीं है, वहां क्या होता है? एक ढंग का कपड़ा, एक जोड़ी अगर आप कपड़ा भी नहीं लेने लगे तो वो भी हजारों रुपए में आता है। एक साड़ी अगर आप ढंग की लेने लगे तो दो हजार रुपए में ढंग की साड़ी आएगी नहीं। ये हालत उनकी है। कभी उनके घरों में झांक कर देखा है? कभी उनके जहां जाकर कभी किसी ने देखा है सरकार ने कितनी बुरी हालत में है वो? इस देश का कुपोषण खत्म करने के लिए आंगनवाड़ी इनकी स्थापना की गई थी, लेकिन आज की तारीख में आप देखें वो खुद कुपोषित हैं, उन्हीं का कुपोषण आप खत्म नहीं कर पा रहे हैं तो देश का कुपोषण क्या खत्म होगा? आज की तारीख में 80% कुपोषित बच्चे हमारे देश में हैं। कुपोषण इस बुरी हालत में है जिसके लिए आंगनवाड़ी को स्थापना की गई आंगनवाड़ी की, लेकिन जब आप उन्हीं की देखभाल नहीं करते तो बाकी बच्चों की क्या देखभाल करेंगे? और ऐसा नहीं ये एक राज्य में नहीं है, ये बाकी सभी राज्यों में है। जरा एक बार उनके घर में झांक कर देखिए, उनके दिलों में झांक कर देखिए, उनकी पीड़ा को महसूस करके देखिए, कोई सुनने वाला नहीं है। अभी पिछले दिनों, वैसे तो कहूं अगर पिछले सालों में लगातार उन्होंने आंदोलन किए हैं, लेकिन उस सब के बावजूद भी उनका मानदेय बढ़ाया नहीं गया। उनकी मांग है और बिल्कुल जायज मांग है कि उन्हें अठारह हजार रुपए मिनिमम वेतन जो बनता है वो अठारह हजार रुपए उन्हें दिया जाना चाहिए। अठारह हजार रुपए कोई बहुत बड़ी आपसे सरकार से वो कोई बहुत बड़ा चीज नहीं मांग रहे हैं। अठारह हजार एक जायज बनता है जो मिनिमम वेज के हिसाब से है, वो तो सरकार ने अब अठारह हजार से भी ज्यादा कर दिया है, तो हम मिनिमम वेज ही तो मांग रहे हैं, आंगनवाड़ी मिनिमम वेज ही तो मांग रहे हैं, सहायिका मिनिमम वेज ही तो मांग रहे हैं, क्या वो भी सरकार नहीं दे सकती? अगर हम सरकार की बात कहें तो केंद्र सरकार का लगभग साढ़े चौबीस लाख करोड़ का बजट है, और इस साढ़े चौबीस लाख करोड़ के बजट में क्या आंगनवाड़ी महिलाओं के लिए सरकार के पास में क्या दस बीस हजार करोड़ भी नहीं है? अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में तीन चार लाख आंगनवाड़ी महिलाएं हैं, और अगर सरकार, केंद्र सरकार की बात छोड़ के अपने ही दम पे अगर सारा सब कुछ करने लगे तो लगभग साढ़े पांच हजार करोड़ रुपए साल का, साढ़े पांच हजार करोड़ रुपए साल का सिर्फ खर्चा पड़ता है सरकार का, उसे देने में क्या दिक्कत है? उत्तर प्रदेश सरकार का अभी जो बजट आया है चार लाख चौबीस हजार करोड़ रुपए का है, तो उसमें उन्हें देने में क्या दिक्कत है उनको? कहीं कोई दिक्कत नहीं है, केवल नियत नहीं है। मेरा सरकार के, सरकार से यही कहना है कि सरकार इनकी बातों पर ध्यान दे। और इससे अलग हटके मेरा आंगनवाड़ी बहनों से कहना है, बहनों कोई आपका साथ दे ना दे, ये भानु प्रताप सिंह और राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी जो हमारी पार्टी है, आपके आंदोलन में कंधे से कंधा मिला के आपके साथ लड़ेगी। पूरी ईमानदारी से, पूरी ताकत से आपके आंदोलन में हम साथ देंगे आपका, और आपकी लड़ाई जब तक आपको आपका जायज हक नहीं मिल जाता, हम आपके साथ रहेंगे। मैंने बार बार कहा है, फिर आप सबसे कहता हूं, अगर मेरा ये Video आप तक पहुंचे, मेरी ये बात इस चैनल के माध्यम से अगर आप तक पहुंचती है, तो इस चैनल के माध्यम से मैं आपसे कहना चाहूंगा, बहनों, आपने बहुत लड़ाई लड़ी है, लेकिन एक बार आर पार की लड़ाई हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ी है। इस सरकार की आंखें जब तक नहीं खुलेंगी, क्योंकि ये तो गूंगी, बहरी, अंधी, बेरहम और बेशरम सरकार है, जब तक आप सड़कों पर नहीं उतरेंगी। हमारी 28 लाख बहनें हैं, अगर लाखों की संख्या में बहनें सड़कों पर निकलेंगी तो निश्चित रूप से सरकार आपकी बात मानेगी, बिना माने रह नहीं पाएगी। सारा मीडिया जो आज चुप बैठा है, जो आपके विषय में नहीं दिखाता, वो मीडिया भी दिखाएगा, अंतर्राष्ट्रीय मीडिया दिखाएगा, लेकिन आपको अब सड़कों पर उतरना पड़ेगा, लाखों की संख्या में सड़कों पर उतरना पड़ेगा। मैंने बार बार यह बात कही, आज फिर आपसे कह रहा हूं, पूरी रणनीति बना के हम एक बार अगर सड़कों पर उतरेंगे तो निश्चित रूप से हमारी मांगे मानी जाएंगी। और मैं इतना तो आपसे कह ही सकता हूं कि अगर यह सरकार आपकी बातें नहीं मानती है, क्योंकि बेरहम और बेशरम सरकार है, गूंगी बहरी झूठी सरकार है, निकम्मी सरकार है, अगर यह सरकार आपकी बात नहीं मानती है तो आप हमारा साथ दीजिए, राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी के साथ दीजिए। हम अपने आ, अपने आपके साथ से हम सत्ता में आकर हम खुद आपको आपका हक देंगे। ये कहीं बड़ी बात नहीं है, आपको आपका हक देना सिर्फ नीयत की बात है। ये सरकार क्योंकि उद्योगपतियों की, बड़े बड़े पूंजीपतियों की सरकार है, इसलिए आपकी गरीबों की इन्हें कोई आवाज सुनाई नहीं देती। आपकी आवाज कोई सुन सकता है तो हम हैं, आप साथ दीजिए हमारा। मैं भानु प्रताप सिंह आपका आह्वान करता हूं कि आप हमारा साथ दीजिए, हमारी पार्टी राष्ट्रीय जनहित संघर्ष पार्टी का साथ दीजिए, हम आपको आपका हक दिलाएंगे और आपकी लड़ाई पूरी ताकत से लड़ेंगे और पीछे हटने का मतलब ही नहीं है। अगर किसी को भी मेरी बात सुनने में आ रही है, कहीं तक भी मेरी बात इस चैनल के माध्यम से पहुंच रही है, तो मेरे से संपर्क करें। मेरे संपर्क के लिए मेरा नंबर है, नोट कर लें आप, बहुत ध्यान से नोट करें, eight five eight seven nine seven double nine four seven. मैं दोबारा इस बात को रिपीट करता हूं, इस नंबर को eight five eight seven nine seven double nine four seven. अगर कोई मुझसे ईमेल पे भी संपर्क करना चाहे तो ईमेल के लिए मेरा जो ईमेल आईडी है आप उस पर संपर्क कर सकते हैं। मैं उसका नंबर आपको देता हूं, R J S P, R J S P मैं दोबारा से बोलता हूं, आर जे एस पी छब्बीस ग्यारह तेरह at the rate of Gmail dot com. फिर से बोलता हूं, आर जे एस पी छब्बीस ग्यारह तेरह at the rate of Gmail dot com. मेरे इस नंबर पर, मेरे इस ईमेल आईडी पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी मेहनत से, पूरी ताकत से, पूरी ईमानदारी से आपकी लड़ाई लड़ूंगा। हमारी पार्टी आपकी लड़ाई लड़ेगी।